Hey everyone, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में ना मैं अपना इवनिंग रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ कि मेरा शाम का दिन कैसा रहा, और सिर्फ वन आवर की रूटीन, मतलब एक घंटे के अंदर जो जो भी मैं करूँगी आपके साथ शेयर करती हूँ। और कुछ चीज़ें मुझे मतलब गई थी मैं बाहर, कुछ चीज़ें मुझे रिटर्न करनी थी वो मैंने रिटर्न की, और कुछ चीज़ें मुझे ख़रीदनी थी वो मैं लेके आई। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। पिछला वीडियो मैं वहीं पर एंड की थी, बाहर गई थी, कुछ चीज़ें मुझे लेनी थी वो ली थी, और मैं बोली थी कि नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये वही सामान है जिस वीडियो का एंड में इसके पहले की। और ये मुझे एक पॉट चाहिए था रखने के लिए, पलटा वगैरह, जो बड़े पलटे होते हैं ना, कलछल दाल वाली सब्जी वाली, वो सारे पलटे लेने लेने के लिए था। और इसमें वो रखूँगी मैं, थोड़ा बड़ा सा है लेकिन मुझे पसंद आया था और प्राइस भी रिजनेबल था, इसलिए मैंने उसको ले लिया है। और ये मैं किस लिए ली हूँ अभी मैं आपको दिखाती हूँ आगे वीडियो में, और बहुत सुंदर लग रहा था ये भी। और तीसरा ये मैंने लिया है स्पून वगैरह, जैसे छोटे स्पून, छोटे पलटे, या फिर चाकू, छिलनी, चाय, वो छन्नी चाय की, ये सारी चीज़ें रखने के लिए छोटा वाला लिया है। तो जब भी मुझे कोई सामान पसंद आता है ना और प्राइस ठीक लगता है तभी मैं लेती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं जा रही हूँ इस चीज़ को ख़रीदने बाहर, मैं बाहर जाती हूँ, देखती हूँ घूमते फिरते, जो भी मुझे रिजनेबल प्राइस लगता है ना तभी मैं चीज़ लेती हूँ। ऐसा नहीं है मुझे आज ये चाहिए और गई लेके आई। बहुत चीज़ें मैं सर्च करती हूँ उसके बाद ही लेती हूँ, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो शॉप का हो। और जब भी श्योर नहीं रहती ना, मैं टैग उसका नहीं निकालती हूँ क्योंकि यहाँ रिटर्न हो जाता है। तो इसलिए मतलब जब भी मुझे कोई चीज़ रिजनेबल प्राइस दिखता है तभी मैं लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए नीचे मैंने वो लगाया, एक किचन टॉवल पेपर होता है ना बाउटी, उसको लगा के फिर स्पून वगैरह पलटा वगैरह डालूंगी, ताकि अगर कभी कुछ गीला भी डाल दी ना तो नीचे पानी मतलब लगे ना, पानी सोख ले। वैसे भी कुछ कुछ दिन पे तो ये सब साफ़ करते रहना चाहिए, नहीं तो नीचे कम से कम मतलब गंदा वगैरह जम जाता है। लेकिन मैंने पेपर लगा के रखा है। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये जो प्लेट लिया मैंने छोटा सा, इस पे मैं ना जैसे सब्जी वगैरह चलाते हैं ना तो पलटा रखने का जगह नहीं रहता, या तो मैं गैस पे रखती हूँ तो वो पलटे बहुत जलने लगते हैं। जैसे दो तीन दाल बना रही हूँ, सब्जी बना रही हूँ, स्पून लगता है खाना बनाते टाइम कुछ, तो वो मैं गैस स्टोव पे रखती हूँ तो लेकिन वो ना मतलब अचानक से पलटा उठाओ तो हाथ जलने लगता है। तो इसलिए मुझे लगा कि ये, और स्लैब पे रखो ना तो वाइट स्लैब पे बहुत ही गंदा हो जाता है, तो इसलिए मैंने ये लिया है ताकि मैं चलाते फिर चलाऊँ तो फिर इस पर रखने के लिए रहे, तो इसलिए मैंने वो लिया है। और वैसे भी वो बहुत सुंदर लग रहा था तो मुझे बहुत कुछ यूज़ कर सकती हूँ उससे। और यहाँ पर थोड़ी बहुत grocery भी लेके आई थी तो वो सारे हैं। यहाँ पर मैंने केक का एक बैटर लिया था, और अभी दिवाली वगैरह आ रही है ना, दिवाली करवा चौथ ऐसे, तो ये मिल रहा था गुलाब जामुन का, हमेशा ही मिलता है, मैं लेती नहीं, इस टाइम मुझे लगा कि चलो मैं ले लेती हूँ। और थोड़े बहुत सब्जियाँ थीं, हाजमोला जैसे लिया था, थोड़ी मोड़ी grocery थी, वो सारी grocery मतलब ली थी और वो सब सेट किया। और यहाँ पे देखिए जब भी कोई नई चीज़ लेके आओ ना तो बहुत अच्छी लगती है, तो ये अच्छी लगती है, कुछ दिन बहुत अच्छी लगेगी, फिर वो देखते देखते आदत हो जाती है, लगता है कि इसको भी मैं चेंज करती हूँ, थोड़ा दूसरे टाइप का करती हूँ। आज हमें ना गुड़ वाली चाय पीने का मन कर रहा था, तो पटेल गए थे तो गुड़ लेके भी आया था। ये फ़िलहाल मैं तेमू से ऑर्डर की थी कुछ, और पहली बार मैंने कुछ तेमू से ऑर्डर किया था और इसकी डिलीवरी ना बहुत अच्छी है, मतलब फ़ास्ट है। मैंने एक एक सैटरडे या संडे में किया था, फ्राइडे या सैटरडे संडे याद नहीं है, और नेक्स्ट फ्राइडे सैटरडे संडे जिस दिन किया था उसी दिन मतलब ये ऑर्डर सुबह में ही डिलीवर हो गया था। तो फ़िलहाल मैं क्या क्या ली हूँ वहाँ से वो दिखा देती हूँ। एक साइड मेरी चाय बन रही है, तो मैंने पहले जो दिखाया ना वो बटर पेपर था, ऐसे बेकिंग का पेपर जो भी मतलब बेक करो तो नीचे लगाओ, नहीं तो बेकिंग का पूरा ख़राब हो जाता है ट्रे वगैरह, वो लिया था एक। और ये भगवान जी के लिए अगरबत्ती ली थी, जो स्टैंड होता है अगरबत्ती का, वो लिया था। और ये दिवाली अभी आ रही है ना, तो मैंने कुछ लाइट्स मंगाई थी, और ये तो बड़े काम की चीज़ है। अभी किचन में जब काम करो ना तो फिर लगता है कि अच्छा ऐसा कुछ होता ना तो बहुत काम आता, लेकिन अभी ये सब सामान के लिए ना तेमू या सीन बहुत अच्छा है, लेकिन सीन से फास्ट डिलीवरी तेमू की, और शायद फ्री डिलीवरी है, मुझे श्योर नहीं हूँ, शायद फ्री डिलीवरी है, किसी भी दिन करो फ्री डिलीवरी रहती है। ये कुप्पी है, जैसे मैंने वो छोटा सा पतला सा आपको दिखाया ना जिसमें मैं तेल रखती हूँ, मैं डाल रही थी तो वो तेल बहुत ज़्यादा फैल गया था, तभी से मैंने ऐड टू कार्ट करके रखा था इसको, ताकि मैं जब ऑर्डर करूँ तो ये आ जाए। और ये छोटी भी हो जाती है, कहीं भी आप इसको रख सको। तो वो एक कुप्पी ली थी। और अभी दिवाली करवा चौथ आ रहा है ना, तो उसके लिए मैंने कुछ ऐसे ज्वेलरी पसंद आई थी, अच्छी लग रही थी, नेकलेस वगैरह, तो ये मैं चोकर वाला एक नेकलेस ली थी, बहुत ही सुंदर है, पहनने पे भी बहुत अच्छा लगेगा। अभी मैंने डाला तो नहीं, बस ऐसे ही अभी फर्स्ट बार ही डाल के देख रही हूँ, लेकिन ये अच्छा है। इसका कलर गोल्डन कलर में है, कोई भी कलर कलरफुल भी है, आप मतलब इसमें ऑप्शन था कलरफुल वाला भी, लेकिन मैंने सिर्फ गोल्डन में लिया ताकि सब पे चला जाए। ये सारी चीज़ें बस एक बार ही यूज़ होती हैं, लेकिन अच्छा लगता है कभी-कभी ये सब भी पहनना। तो ये मैंने एक बड़े इयररिंग्स लिए हैं और इसमें का भी बहुत सारा कलर था और ये भी बहुत सुंदर है। अभी ना जहाँ से मैं वीडियो शूट कर रही हूँ वहाँ सामने विंडो है किचन का, और वहाँ से बहुत धूप आ रहा है, इसलिए क्लियर नहीं दिख रहा होगा। अभी मैं बैक कैमरे से ना आपको दिखाती हूँ। और एक मैंने ये छोटा सा लिया है, आ, ये तो मैं हमेशा पहन सकती हूँ। और वो जो बड़े वाले और चोकर है ना, वो तो साल में एक दो बार ही निकलते हैं, फिर वो वैसे ही रखे रहते हैं। ये छोटा है ना तो मैं कभी कभी भी कहीं भी पहन सकती हूँ ऐसे। और ये भी कॉमन कलर में ही ऐसे मैंने लिया था ताकि सारे ड्रेस पे चल जाए, रेड और उसमें ग्रीन स्टोन है, लेकिन बहुत ही सुंदर है। और एक मैंने ये ऐसे पत्ती था, ये भी दिखा था तो मैंने ऐड टू कार्ट करके रखा था उसके लिए, दिवाली वगैरह के लिए। तो ये जो लाइट है ना, इसमें इसके साथ लगाऊंगी, अभी कैसे लगाऊंगी अभी पता नहीं है, बट मैंने ऐसे सोचा है कि उस पत्ती के साथ ही लगाऊंगी तो देखने में बहुत अच्छा लगेगा। और एक मैंने ये ग्राइंडर लिया था, ये बहुत ही सस्ता मिला था, सस्ता क्या उस पर डील चल रही थी, I think ये एक डेढ़ डॉलर का था, डेढ़ या दो, डेढ़ डॉलर का था शायद, एक डॉलर पचास सेंट्स ऐसे करके, मतलब समझिए आप सौ डेढ़ सौ रुपये का ऐसे इंडिया में। और ये डील चल रही थी ना, इसीलिए जल्दी जल्दी वो सब भी ऐड टू कार्ट करके इस पे लिया था, क्योंकि कुछ घंटे की डील थी, फिर ये डील चली जाती। अभी मैं इसको ना मतलब इसमें पीसूंगी सामान और आपको भी दिखाती हूँ। और यहाँ पे चाय मेरी बन गई थी तो मुझे लगा गुड़ भी डाल देती हूँ। आज मुझे गुड़ वाली चाय पीने का मन कर रहा था, तो पटेल से गए थे गुड़ लेके आए थे, तो लगा चलो गुड़ वाली चाय आज बनाती हूँ। और ये सारा सामान मैं पैक कर रही थी ना, तो मुझे लगा मैं डाल के देखती हूँ, क्योंकि मैंने अभी डाल के भी नहीं देखा था, लेकिन वो अच्छे से वीडियो में आ नहीं रहा था। मैं जब पहनूंगी ना तो मैं आपके साथ मतलब वो दिखाऊंगी। और ये मैं बैक कैमरे से दिखा रही हूँ। ये सबका ना वेट बहुत ही लाइट वेट है, आप चाहो ना तो पूरे दिन भी कैरी कर सकते हो इसको। तो चलिए वो सारे सामान जितने फैलाए थे मैंने पैक किए। और ये तो अभी चाय पीने के बाद ना मैं अभी कुछ पीसती हूँ और आपके साथ भी शेयर करती हूँ। मुझे खुद भी देखना है कि कैसा पिसता है इसमें, क्योंकि अभी ट्राई नहीं किया। और चाय पीते पीते ना मैंने आ, ये भिंडी और प्याज धो के साथ में लेके गई थी, ताकि चाय आराम से बैठ के पीऊँगी, टीवी देखूँगी और टीवी देखते देखते ना ये सारी चीज़ें चॉप कर लूँगी। तो इवनिंग में ऐसे ही रहता है, जब भी मैं शाम का चाय पीती हूँ ना, अक्सर मैं सब्जी वगैरह लेके वहीं बैठ जाती हूँ, टीवी देखते देखते आराम से कट कर लेती हूँ। कभी-कभी रात में भी करती हूँ, लेकिन आज मैंने अभी कर लिया है। चाय पिया और उसके बाद मुझे वही पीसना था ना, तो मुझे लगा कि मैं जीरा पाउडर नहीं है भुना हुआ, जैसे रायता वगैरह बनाओ ना, चाट वगैरह बनाओ, तो मुझे लगा ये पीसती हूँ। और ब्लैक पेपर भी पीसना था, थोड़ा सा उसका पाउडर नहीं था, कहीं कहीं डालने के लिए चाहिए होता है। और ये सब पीसने के लिए ना बस छोटा सा ही चाहिए होता है, छोटा पॉट रहे उसी में पीस सकते हैं। जैसे मैं पिछली बार जो मिक्सर लेके आई उसका ना जो पीसने वाला वो है वो जार, वो बहुत ही बड़ा है, लेकिन छोटी-छोटी चीज़ें पीस उसमें पीसना बहुत मुश्किल होता है। मतलब बड़े से पॉट में छोटा सा पीसो तो बहुत दिक्कत होती है थोड़ा सा मतलब। और ये सब चीज़ के लिए बहुत अच्छा है, देखिए कितने अच्छे से पीस रहा है। और इसमें आप ना मतलब कितना मैं बताऊँ, एक कप जैसे बड़ा होता है ना उतना कोई भी चीज़ पीस सकते हैं। जैसे छोट ये जीरा थोड़ा सा ही पीसना होता है हमें, ब्लैक पेपर थोड़ा सा पीसना होता है, आप साबूदाना, चावल का आटा कुछ भी पीस सकते हो इसमें। और बहुत अच्छा है पीसने के लिए तो बहुत, देखिए कितना फाइन सा बन गया है। और एकदम दो मशीन चलाएंगे दो बार ना वो पिस जाएगा, तो अच्छा है ये। और का प्राइस में तो बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मिला था, लेकिन इसके बाद ना इसका प्राइस हमने चेक किया था, इसका प्राइस ज़्यादा हो गया था। लेकिन इस पर डील चलते रहती है तो कभी-कभी तो मिल जाता है। लेकिन ये तो हमें एक डेढ़ डेढ़ डॉलर I think मिला है, लेकिन बहुत ही सस्ता मिला, बहुत ही काम वाली चीज़ है ये। और इसके साथ ना एक छोटा सा ब्रश दिया हुआ है, आपको लगे तो उससे झाड़ के निकाल सकते हैं। यहाँ पे जीरा पाउ, जीरा मतलब भुन गया था तो मैं तवे से इस पर डाल दे रही हूँ प्लेट में। और ये प्लेट देखो अभी यूज़ कर ले रही हूँ, सामने रखा था ना तो लगा लाओ इसी में निकाल लेती हूँ, थोड़ा सा ठंडा हो जाता है तब इसको पीसती हूँ।
तो ये थोड़ी सी, थोड़ा ही ठंडा हो जाए, हल्का सा मतलब थोड़ा गर्म भी रहेगा तो चलेगा, लेकिन हल्का सा ठंडा होने के लिए मैंने वहाँ डाल दिया है, हल्का सा ठंडा हो जाए तब उसके बाद मैं पीसती हूँ। और फिर एक छोटा सा मतलब डब्बा लिया है, उसमें मैं ये भर के रख दे रही हूँ। ये थोड़ा जैसे चाय में डालने के लिए, बहुत जगह डालने के लिए हो जाती है, तो था नहीं तो मुझे लगा लाओ मैं ये लाई हूँ तो पीस के भी देखती हूँ और आपके साथ भी शेयर करती हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये जो जीरा था वो पीसा और बहुत अच्छा पिस गया है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें मुझे और भी पीसनी है ना, वो पीसूँगी फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। तो अगर इसमें लिक्विड चीज़ें पता नहीं मैं पीस सकती हूँ कि नहीं पीस सकती हूँ, मैं अभी वीडियोस वगैरह देखूँगी। अगर कोई यूज़ किया होगा तो प्लीज़ कमेंट करना कि इसमें मतलब मतलब थोड़ी चटनी वगैरह लिक्विड चीज़ें पीसनी हो तो पीस सकते हैं या नहीं। जीरा पाउडर भी देखिए हो गया है और इसके जीरे पाउडर में ना जीरा पाउडर थोड़ा ज़्यादा था ब्लैक पेपर से, तो इसलिए ढक्कन में भी लग गया। तो ढक्कन वाली जो चीज़ है ना, इसको ब्रश से ऐसे झाड़ लो तो बड़े आराम से एकदम पूरी अच्छी तरह से साफ से निकल गई थी। अभी मैंने पानी से इसको नहीं धोया, लेकिन मुझे नहीं पता पानी से धोते हैं या नहीं धोते हैं या फिर ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैंने नहीं धोया है। अभी अभी मैं कुछ वीडियोस वगैरह देखूँगी ना, उसके बाद ही मतलब पानी से धोऊँगी या फिर लिक्विड चीज़ें उसमें पीसूँगी। तो ये सारी चीज़ें हो गई थी, सब्ज़ी भी कट हो गई थी, तो मुझे लगा सब्ज़ी भी मतलब बना ही देती हूँ, सिर्फ रात में रोटी बनाना रहेगा खाते टाइम। तो यहाँ पे प्याज और भिंडी को मैंने लंबे लंबे पीस में कट किया और इसको डालने के बाद नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से भून दूँगी। बस ये सब्ज़ी बन गई। तो ये हमारा इवनिंग रूटीन था। आज शाम मैंने जो जो भी किया आपके साथ शेयर किया। तो तो इसी के साथ वीडियो का एंड मैं यहीं करती हूँ। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो please like share and subscribe my channel and thank you for watching my video. अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड गुड नाइट।